हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। UP scholarship 2024 के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, कल था 25 मार्च और 25 मार्च को बहुत ही भारी संख्या में सभी बच्चों का लगभग स्कॉलरशिप भेजा गया। लगभग चाहे वो जनरल से बिलोंग करते हो, चाहे OBC, ST, SC, minority, किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो, वो सबका पैसा कल आया है। लेकिन उसमें मतलब दो क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा उसमें हमसे पूछा गया कि जिनका पैसा कम आया है वो क्या कर सकते हैं। मतलब बहुत से बच्चों का जितना आना चाहिए था उतना नहीं आया है, चाहे वो फ्रेशर हो चाहे वो रिन्यूअल वाले स्टूडेंट हो। अगर रिन्यूअल वाले स्टूडेंट हैं तो उनके प्रीवियस ईयर में बहुत ही ज़्यादा पैसा आया था, लेकिन इस साल कम आया है, तो उनको क्या करना चाहिए। और लेकिन जिनका नहीं पैसा आया है वो क्या करेंगे। बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं कि उनका पैसा नहीं आया है। मैंने कम्युनिटी में कल पोस्ट डालकर मैंने पूछा भी था कि किनका किनका अगर वेरीफाई है, हंड्रेड परसेंट सब कुछ वेरीफाई है, तो किनका किनका पैसा आया है, किनका नहीं आया है, क्योंकि ऐसे बहुत से बच्चे अभी वंचित हैं जिनका स्कॉलरशिप नहीं आया है। तो इन्हीं दो क्वेश्चनों पे हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में, बहुत ही डिटेल से आप सभी को देने वाले हैं। तो इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए और वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझसे पूछना चाहते हो टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, तो वहाँ से आप निश्चिंत होकर ज्वाइन कर लीजिए और मुझे पर्सनली मैसेज कर सक करके पूछ सकते हैं। तो आइए चलते हैं इस वीडियो में आगे। आप देख सकते हैं कि बहुत से बच्चों का कल स्क्रीनशॉट उन्होंने अपना शेयर किया जिसमें उनका आया है पैसा। और अब बात करते हैं मतलब जिनका पैसा पहले नहीं आया है। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका पैसा नहीं आया, चाहे वो जनरल से बिलोंग करते हो, चाहे ओबीसी से हो, चाहे एससी कास्ट से हो, चाहे एसटी कास्ट कास्ट से हो, मतलब किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो, लेकिन पैसा नहीं आया है। तो उनको कब तक वेट करना है? उनको वेट करना है इकतीस मार्च। इकतीस मार्च जो लास्ट डेट दिया गया है, वित्तीय वर्ष का सबसे लास्ट डेट होता है इकतीस मार्च, और इसी डेट तक स्कॉलरशिप आता है। सबसे लास्ट डेट यही होता है इकतीस मार्च तक। अगर आपका स्कॉलरशिप आ गया तब तो ठीक है, अगर इसके बाद अगर नहीं आया तो आपका अगर फंड बचा रहेगा, तो बात करते हैं एकदम, अगर फंड बचा रहेगा तभी आपका स्कॉलरशिप आएगा, अगर फंड नहीं बचा रहेगा तो आपका स्कॉलरशिप नहीं आएगा। तो इकतीस मार्च के बाद अगर फंड बचा हुआ मिला तभी आपका पैसा आएगा, अन्यथा नहीं आएगा आपका पैसा। अगर आपका हंड्रेड परसेंट भी सब कुछ वेरीफाई है, बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर मेरा सब कुछ वेरीफाई है, हंड्रेड परसेंट सब कुछ वेरीफाई है, और लेकिन फंड अगर ख़त्म हो गया, अगर आपका फंड ख़त्म हो गया तो पैसा आपका नहीं आएगा। लेकिन आप, आपको कब तक वेट करना है? इकतीस मार्च तक वेट करना है। लेकिन I hope, आशा करते हैं कि आपका सभी का मतलब स्कॉलरशिप आ जाएगा इकतीस मार्च तक। बहुत से बच्चे पूछ रहे थे सर क्या कर सकते हैं, मतलब जिनका पैसा जिनका पैसा कम आया है। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका पैसा मतलब कम आया है। अब पैसे कम आने का रीज़न क्या है, आइए उस पर हम बात करते हैं, और कम आया है तो क्या करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो कैटेगरी में बांट दिया जाता है, जनरल और ओबीसी का। जब भी पैसा देना रहता है तो जनरल और ओबीसी का पैसा दो भागों में बांट दिया जाता है। Sorry, S T S S C और एस टी, इनको जनरल ओबीसी के एक भाग में आ जाते हैं, एस टी एस सी एक भाग में आ जाते हैं। तो ये एस टी एस सी का दो भाग में आता है पैसा। पहला इंस्टॉलमेंट, पहला इंस्टॉलमेंट आपको भेज दिया गया था 12 मार्च के बाद पैसा भेजना स्टार्ट हो गया था एस टी एस सी का फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। लेकिन सेकंड इंस्टॉलमेंट कल आया है, बहुत से बच्चों का सेकंड इंस्टॉलमेंट भी कल आया है, लेकिन बहुत से बच्चों का अभी बाकी है सेकंड इंस्टॉलमेंट, तो वो भी पैसा आएगा। कब तक आएगा? 31 मार्च तक आएगा। अब बात करते हैं जनरल और ओबीसी का। जनरल ओबीसी का मैक्सिमम बच्चों का केवल एक ही बार में पैसा आता है, केवल एक ही बार में पैसा आता है। जनरल चाहे ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनका पैसा एक ही बार में आता है। तो बात करते हैं जनरल ओबीसी का। जनरल अगर ओबीसी से आप अगर बिलोंग करते हैं तो आपका पैसा, जनरल ओबीसी से अगर बिलोंग करते हैं तो आपका पैसा मतलब लगभग लगभग आपको पैंसठ से सत्तर परसेंट ही पैसा मिल पाता है। आपकी जितनी भी फीस आपने पे की है मतलब एडमिशन लेते समय, तो सत्तर पैंसठ से सत्तर परसेंट ही पैसा आता है। अगर आप प्राइवेट से बिलोंग करते हैं, अगर आप प्राइवेट, प्राइवेट अगर आपका कॉलेज है, प्राइवेट एक होता है प्राइवेट, एक होता है गवर्नमेंट, एक होता है प्राइवेट, एक होता है गवर्नमेंट। बहुत से बच्चे प्राइवेट में एडमिशन लिए हैं, बहुत से बच्चे गवर्नमेंट में एडमिशन लिए हैं। अगर आपने गवर्नमेंट में एडमिशन लिया है तब तो हंड्रेड परसेंट लगभग आपका पैसा आ जाता है, लगभग हंड्रेड परसेंट आपका पैसा जितना आप पे किए हैं उतना आ जाता है। लेकिन आप प्राइवेट में अगर एडमिशन लिए हैं तो कहीं ना कहीं वो साठ परसेंट के लगभग में पैसा या पैंसठ परसेंट ही पैसा आ पाता है। ये इस बात को ध्यान रखेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, अगर आपका फीस एक हज़ार रुपये है, एक हज़ार रुपये है, अगर आप प्राइवेट में एडमिशन लिए हैं, अगर आप प्राइवेट में एडमिशन लिए हैं तब तो आपका पैसा ये एक हज़ार में से आपको छः सौ से सात सौ के बीच में ही मिलेगा, छः सौ से सात सौ के ही बीच में इतना ही पैसा मिलेगा। ये नहीं कि एक हज़ार टोटली आपको नहीं मिलेगा, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। अगर यही आपका एक हज़ार मतलब एक हज़ार अगर आप एक हज़ार आपका फीस रहा और यही गवर्नमेंट कॉलेज रहा, यही गवर्नमेंट कॉलेज रहा तो आपका पैसा नौ सौ प्लस में आ सकता है, नौ सौ प्लस और एक हज़ार के बीच में ही आ सकता है। और बहुत से बच्चों का हंड्रेड परसेंट मतलब पैसा आ जाता है एक हज़ार रुपये। तो गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने का यही एक फ़ायदा है कि गवर्नमेंट कॉलेज में लगभग हंड्रेड परसेंट पैसा दे दिया जाता है और प्राइवेट कॉलेज में कम पैसा दिया जाता है। अगर दोस्तों आपका एक गवर्नमेंट कॉलेज हो चाहे प्राइवेट कॉलेज हो, अगर आप एक रिन्यूअल के स्टूडेंट हैं, जैसे मान लीजिए चाहे आप प्राइवेट के स्टूडेंट हो चाहे गवर्नमेंट के स्टूडेंट हो, अगर आप रिन्यूअल के स्टूडेंट हैं, जैसे आपका मान लेते हैं रिन्यूअल मतलब 2023 में आपका स्कॉलरशिप आया था, मतलब मान लेते हैं एक हज़ार रुपये, 2023 में आपका स्कॉलरशिप आया था एक हज़ार रुपये, लेकिन यह 2024 में, 2024 में आपका स्कॉलरशिप आया है मान के चलिए सात सौ रुपये, मतलब तीन सौ रुपये कहीं ना कहीं कम हो गया इन दोनों के बीच में, तीन सौ रुपये कम हो गया तो ये तो ठीक है। अगर तीन सौ रुपये कम हो गया या दो सौ रुपये कम हो गया या सौ रुपये कम हो गया तो ठीक है, अगर कुछ परसेंट कम हुआ तो ठीक है, अगर आपका फिफ्टी परसेंट सीधे मतलब ये पिछले साल आपका एक हज़ार रुपये आया और इस साल मतलब पाँच सौ रुपये आया, एक एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं, मतलब आपका सीधे फिफ्टी परसेंट ही आया है तो मतलब वो मान लीजिए फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आया है आपका। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है तो ठीक है, लेकिन आपको पूरे डिटेल में आपको मैं बताना चाहूँगा। तो ये केवल अगर आपका फिफ्टी परसेंट पैसा अगर आया अकाउंट में, चाहे आप गवर्नमेंट के स्टूडेंट हो चाहे प्राइवेट के स्टूडेंट हो, तो अगर आपका केवल फिफ्टी परसेंट पैसा आया तो मान के चलिए वो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ही आपका आया है। तो सेकेंड इंस्टॉलमेंट के लिए आपको क्या करना होगा, सेकेंड इंस्टॉलमेंट के लिए आपको इकतीस मार्च तक वेट करना पड़ेगा, इकतीस मार्च तक वेट करना पड़ेगा। और आपका एक बात बता दूं, अगर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मतलब फिफ्टी परसेंट आया है तो आपको सेकेंड इंस्टॉलमेंट भी फिफ्टी परसेंट आने के चांस हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये श्योर नहीं कर सकते कि आपका आएगा ही आएगा, क्योंकि पिछले साल बहुत से बच्चों का फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आकर ही रह गया था और सेकेंड इंस्टॉलमेंट के, के आते आते मतलब फंड ख़त्म हो जाता है। मतलब बहुत से बच्चों का ये होता है कि फर्स्ट इंस्टॉलमेंट तो आ गया, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट तो आ गया, लेकिन सेकेंड इंस्टॉलमेंट आते आते पैसा ख़त्म हो जाता है। चाहे वो जनरल से बिलोंग करते हो, चाहे ओबीसी से बिलोंग करते हो, चाहे एस सी से बिलोंग करते हो, चाहे एसटी से बिलोंग करते हो, किसी भी अगर कास्ट से आप बिलोंग करते हैं, अगर आपका फिफ्टी परसेंट मतलब एक इंस्टॉलमेंट आ गया तो सेकेंड इंस्टॉलमेंट अगर इकतीस मार्च तक नहीं आया तो मान लीजिए आपका फंड ख़त्म हो चुका है और एक ही इंस्टॉलमेंट से आपको संतुष्ट करना पड़ेगा। सेकेंड इंस्टॉलमेंट आने की बहुत ही कम उम्मीद बच जाएगी अगर इकतीस मार्च डेट बीत गया और सेकेंड इंस्टॉलमेंट आपका नहीं आया है तो। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अगर आपका केवल फिफ्टी परसेंट पैसा अगर जनरल या ओबीसी किसी भी कास्ट से आते हैं, अगर आपको फिफ्टी परसेंट पैसा आ गया तो ठीक है, और फिफ्टी परसेंट पाने के लिए आपको इकतीस मार्च तक वेट करना पड़ेगा, चाहे जनरल से बिलोंग करते हो चाहे ओबीसी एसटी किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो, आपका से इकतीस मार्च तक अगर आ गया तो ठीक है, अगर नहीं आया तो फंड ख़त्म होने की ज़्यादा चांसेस चांस है, इसलिए आपका पैसा नहीं भेजा गया। तो इसलिए आपको मैंने कहा, इसीलिए आपको घबराने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अगर पैसा का कोई नियम नहीं है कि किस नियम से पैसा आपको स्कॉलरशिप का भेजा जाता है, तो इसलिए आपको कुछ कर भी नहीं सकते हैं। चाहे आप समाज कल्याण ऑफिस जाइए, चाहे आप हेड ऑफिस जाइए लखनऊ, चाहे आप अपने स्कूल पे कहीं भी बात करिए, पैसा जितना आना रहता है वो आ जाता है अकाउंट में, ये कोई फिक्स नहीं रहता है कि इतना आएगा। तो इस वीडियो में था यही सब आपको जानकारी देना। अगर कैसा लगा ये वीडियो नीचे कमेंट कर कर जरूर बताइएगा, और नीचे कोई भी डाउट रहे नीचे कमेंट करिएगा, चाहे मुझे टेलीग्राम पे मैसेज करिएगा पैसे को लेकर, चाहे किसी भी स्कॉलरशिप की जानकारी चाहिए तो आपको मैं देने के लिए तैयार हूँ। आप क्वेश्चन आप मुझसे करिएगा टेलीग्राम पे। तो फिलहाल था दोस्तों इस वीडियो में यही सब जानकारी आपको देना, कैसा लगा नीचे कमेंट कर कर जरूर बताएं। तो फिलहाल था इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।